आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मकर संक्रांति स्पेशल मूंग दाल की मंगौड़ियाँ, एकदम स्ट्रीट स्टाइल। ये बहुत ही आसानी से बनकर रेडी हो जाती हैं और खाने में बहुत ही क्रिस्पी और करारी लगती हैं। हेलो फ्रेंड, मैं अनामिका आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल cooking with confidence में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि हमारे यूपी में मकर संक्रांति पर मूंग दाल की मंगौड़ियाँ कैसे बनती हैं। तो आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे आपको मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, मूंग की दाल ली है। ये मैंने छिलके वाली मूंग की दाल का यूज़ किया है। आप चाहे तो जो पीली वाली धुली वाली मूंग की दाल होती है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने दो कप मूंग की दाल ली है जिसे मैंने लगभग 30 से 40 मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था और दाल हमारी बढ़िया से फूल गई है। जिस तरह से हमें कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए ना, बिल्कुल उतनी ही ये फूल गई है। मूंग की दाल को फूलने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो 30 से 40 मिनट के लिए हमने भिगो दिया था और दाल बढ़िया से फूल गई है। और अब मैं इसे धो लेती हूँ। तो जो छिलका है ना ऊपर का, मैं इसे बिल्कुल भी नहीं निकालूंगी, इसके साथ ही इसे धो लूँगी और उसके साथ में ही दाल को पीसूंगी। क्योंकि हमारे जो यूपी में मूंग की दाल की बढ़िया बनती है ना, उसकी जो छिलके हैं ना उसे हटाते नहीं हैं, उसके साथ में ही इसे बढ़िया से यूज़ करते हैं। दाल को मैंने धो लिया है और दो से तीन पानी से धोया है मैंने और आप देख सकते हैं इसका जो छिलका है मैंने बिल्कुल भी हटाया नहीं है। और अब हमारी जो मंगौड़ियाँ हैं उसमें बढ़िया सा क्रंच लाने के लिए मैं दाल को दो से तीन चम्मच निकाल के रख रही हूँ। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो अब हमारी जो दाल बची हुई है ना, इसे एक मिक्सिंग जार में डाल के हम बढ़िया से पीस लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने मिक्सिंग जार ले लिया है और मैं आधा पोर्शन यानी जितना पोर्शन इसमें बन जाएगा उतना पोर्शन मैं डाल देती हूँ दाल का। और जैसे बहुत सारा बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि हम जब दाल को एकदम बारीक पीसते हैं मिक्सिंग में तो वो एकदम गीली गीली हो जाती है और जो हमारी मंगौड़ियाँ हैं वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती हैं। तो आज मैं जो ट्रिक आपको बताने वाली हूँ, अगर आप इस ट्रिक के साथ में दाल की मंगौड़ियाँ बनाने वाले हैं तो आपकी जो मंगौड़ियाँ हैं वो बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होंगी, बिल्कुल भी सौगी नहीं होंगी और बहुत ही बढ़िया से बनकर रेडी हो जाएंगी, जिस तरह से हम मार्केट में स्ट्रीट में जाकर खाते हैं। तो मैंने दाल डाल ली है और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दिया है, दो हरी मिर्च डाल दी है मैंने इसमें। अगर आप हरी मिर्च को काट करके डालना चाहते हैं तो आप इसे बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए भी बना रहे हैं तो आप मिर्च को मेरे ख्याल से जैसे मैंने इसे पीस कर डाला है ना, आप इसी तरह से हरी मिर्च को भी पीस सकते हैं। और आधा पोर्शन मैंने पीस लिया है और इसे मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं दाल एकदम बारीक पीसी है मैंने और बिल्कुल भी गीली गीली नहीं हुई है।
और इसी तरह से हमारा जो दूसरा पोर्शन बच गया है आधा, वो भी मैं इसमें डाल के बढ़िया से पीस लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं दूसरा पोर्शन भी मैंने पीस लिया है, यानी हमारी पूरी दाल बढ़िया से पिस गई है और मैं इसे एक बोल में सारी दाल को निकाल लेती हूँ। तो हमारी सारी दाल इसमें हमने बोल में ट्रांसफ़र कर ली है और अब मैं इसमें कुछ वेजिटेबल्स डालूँगी। तो उसके लिए आप देख सकते हैं मैंने पालक ली है, मैंने इसे बढ़िया से धो लिया है। ये लगभग 50 ग्राम पालक होगी और एक बंच हरी धनिया होगी और दो हरी दो प्याज है जिसे भी मैंने बढ़िया से छील लिया है और अब मैं इसे बारीक कट कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं पालक को कट कर रही हूँ। तो पालक को मैं बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कर रही हूँ, थोड़ा सा मोटा मोटा ही कट कर रही हूँ। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दाल की जो मंगौड़ियाँ हैं ना, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रंची और टेस्टी लगती हैं। और मूंग दाल की डेफिशिएंसी तो आप जानते ही, मूंग दाल में ढेर सारा फाइबर होता है, प्रोटीन होता है, कोई सी भी दाल होती है उसमें ढेर सारा प्रोटीन होता है। और पालक को मैंने कट कर लिया है और अब मैं इसमें धनिया को कट कर लेती हूँ। धनिया को भी मैंने थोड़ा सा मोटा मोटा ही कट किया है, बारीक बिल्कुल भी कट नहीं किया है। और सारी चीज़ों को मैं जिस बोल में हमने दाल को पीस कर रखा था ना, सारे वेजिटेबल्स को मैं उसी में डालते जा रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं करना है हमें, सारी चीज़ें एक साथ ही कर लेना है, जिससे हमें बहुत ज़्यादा बर्तन भी नहीं भीगेंगे हमारे और हमारी जो मंगोड़ियाँ हैं वो बढ़िया से बनकर रेडी हो जाएंगी। तो मैंने दो प्याज को बारीक चॉप कर लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है, स्लाइस में कट कर लिया है। तो इस तरह से आप चाहे तो इसे दो दो पीसेस में भी कट कर सकते हैं, पर मैं इसे स्लाइसेस में यूज़ करूंगी। आप चाहे तो प्याज अगर आप नहीं खाते हैं तो प्याज की जगह आप आलू का भी यूज़ कर सकते हैं, प्याज को आप स्किप कर सकते हैं। वैसे मंगौड़ियों में जो प्याज है ना, वो बहुत ही अच्छा टेस्ट लाती हैं और बहुत ही बढ़िया क्रंच लाते हैं। तो सारी वेजिटेबल्स मैंने कट करके एक बोल में डाल दी हैं और उसी में जो हमने दाल निकाल के रखी थी ना, वो दाल भी मैं इसमें डाल दूंगी। दाल को मैंने डाल दिया है और अब मैं इसमें कुछ सूखे मसाले डालूंगी। तो मैं नमक डाल रही हूँ, नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ, आधा चम्मच मैंने इसमें साबुत जीरा डाला है। साबुत जीरा से हमारी जो मंगौड़ियाँ हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगी। और उसके बाद मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है, तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। और अब मैं सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। मूंग की दाल की जो मंगौड़ियाँ हैं वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और मूंग की दाल की जो डेफिशिएंसी है वो तो आप जानते ही होंगे। ढेर सारा विटामिन होता है, ढेर सारा फाइबर होता है मूंग की दाल में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने दाल को मिक्स कर दिया है अच्छी तरह से।
सर्दियों में मूंग की दाल की मंगौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं खाने में। तो दाल हमारी बढ़िया से मिक्स हो गई है, सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से दाल में मिक्स हो गए हैं। और अब मैं एक छोटा सा पोर्शन ले लेती हूँ। आप जिस भी शेप में बनाना चाहते हैं दाल को गोल शेप में तो आप बना सकते हैं। मैं छोटा छोटा सा किसी आ, मेरे हिसाब से जो मंगोड़ियाँ हैं ना उसका कोई शेप नहीं होता, आप किसी भी शेप में छोटा बड़ा कैसा भी बना सकते हैं। तो ऑयल को मैंने एकदम हाई फ्लेम में गर्म करके रखा है, क्योंकि जो मंगोड़ियाँ हैं ना वो लो फ्लेम में इसके अंदर ऑयल अंदर ऑब्जर्व हो जाएगा और वो हमारी जो मंगोड़ियाँ हैं वो खाने में बहुत ही ज़्यादा बेकार लगेंगी। तो गैस की फ्लेम को मैंने एकदम हाई रखा है, ऑयल एकदम हाई टेम्परेचर पर गर्म है। तो सारी मंगोड़ियाँ मैंने ऑयल में डाल दी हैं और इसे मैं बढ़िया से जो चिपक गई हैं मैं उसे थोड़ा सा चम्मच की हेल्प से इसे हटा देती हूँ। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और अब मैं इसे पलट दूंगी और इसमें जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको आराम से सिकने देना है, नहीं तो ये टूट जाएंगी और इसका जो जो भी मिक्सचर है ना वो सारा चिपक जाएगा स्पून में और कढ़ाई में भी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमारी जो मंगोड़ियाँ हैं वो बढ़िया से गोल्डन कलर में आ गई हैं। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। ये देखिए आप कितनी टेस्टी लग रही है ना, एकदम स्ट्रीट स्टाइल। तो ये देखिए मैं इनको सारी मंगोड़ियों को एक पेपर पर निकाल लूँगी, जिससे जो हमारी मंगोड़ियों में जितना ऑयल होगा ना वो सारा ऑयल पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। तो इस तरह से मैं सारी मंगोड़ियों को एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। इस तरह से सारी मंगोड़ियाँ मैंने एक प्लेट पर निकाल ली हैं और आप देख सकते हैं अब मैं इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग कर देती हूँ। तो मैंने एक प्लेट में सारी मंगोड़ियों को रख दिया है और मैंने इसमें हरी मिर्च रखी है। जैसे हम मार्केट में जाते हैं ना मंगोड़ियाँ लेते हैं तो वो भी इस तरह से हरी मिर्च के साथ हमें देते हैं। ये देखिए लग रही है ना एकदम स्ट्रीट स्टाइल, बिल्कुल खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रंची। आप देख सकते हैं, इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। मैं एक और आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए आई ना आवाज़। तो हमारी जो मंगौड़ियाँ हैं मकर संक्रांति स्पेशल वो बनकर रेडी हो गई हैं फ्रेंड। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या आपके यहाँ भी मकर संक्रांति पर मंगौड़ियाँ बनती हैं। तो फ्रेंड मेरी रेसिपी आपको अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिससे आपको मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आप सभी को हैप्पी मकर संक्रांति और अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So take care, bye bye.